तो खेसारी लाल बन के नहीं आए थे, सिनेमा इंडस्ट्री ने उनको तराशा है। अगर कोई बोले कि मैं बन गया हूँ तो बनता कोई नहीं है, यहाँ पे लोग बनाते हैं। मैं नहीं, मेरे जैसे। मैंने अगर एक अध्याय उसमें जोड़ा है तो मेरे जैसे और कई किरदार हैं जिन्होंने जोड़ा है। आज एक नया पौधा आ रहा है, उसको भी लोग जोड़ करके वैसे ही निखारेंगे।
नाम लीजिए नाम लीजिए। आपने कहा कि आप एक अध्याय हैं तो बाकी कौन कौन से अध्याय हैं? पूरी किताब कौन है?
बा, बाकी अध्याय जैसे सबसे पहला उनको उनकी ज़िंदगी में आए प्रेमांशु सिंह। प्रेमांशु सिंह ने पहली बार उनको लेकर के फ़िल्म बनाया। आप उस फ़िल्म को देखिए, आज के खेसारी लाल यादव और उस फ़िल्म के खेसारी लाल यादव आपको दो लग, लगेंगे कि अरे ये खेसारी लाल कैसे हो सकते हैं। और उसी समय जो एल्बम में खेसारी लाल यादव दिखते थे वो खेसारी लाल यादव और सिनेमा के खेसारी लाल यादव को देखिए, आपको लगेगा नहीं नहीं ये आदमी है ही नहीं, ये तो दूसरा कोई है। और आपको ये जान करके प्रसन्नता होगी कि खेसारी जी हम लोग जब बैठते हैं डिस्कस करते हैं तो वो खुद बोलते हैं कि मैं अपने आप को देखता हूँ तो लगता है कि मैं क्या था और ईश्वर ने मुझे क्या रूप दिया है, अभी क्या मैं पाया हूँ। तो हर आदमी प्रयत्न करता है, जुड़ता है, कोशिश करता है, सब आदमी कुछ न कुछ देता है और आप फ्लरिश करते हैं और बड़े होते हैं। मैं ही नहीं, मेरे जैसे, आप जैसे, आप जैसे एक गुणी पत्रकार कोई सवाल पूछ दे, उस सवाल से ही वो उसका आंसर ढूँढने में कुछ नया चीज पा गए। कितने डांस मास्टरों ने एक एक स्टेप नाचना सिखाया, कितने फाइटरों ने फाइट करने की बात सिखाई कि ऐसे पंच मारा जाता है, ऐसे ये किया जाता है, ऐसे किक किया जाता है। आप देखिए उनके गाने उस समय के, जो जब हीरो नहीं थे उसके पहले के गाने और आज के गाने देखिए, देखिए बॉडी उनकी उस समय की और आज के। हाँ, अगर कोई बोले कि जैसे टाइगर श्रॉफ की तरह एंट्री किया है कि बिल्कुल पहले में ही लगे कि यार यार ये तो कोई आ गया, कोई ऋतिक रोशन की तरह एंट्री किया है, पहले में ही लगे कि अरे क्या आ गया यार। नहीं, आप आए हैं क्या और आप हैं क्या, इन दोनों के बीच में अगर कोई लोग आपको बनाए हैं तो वो इंडस्ट्री ही है।
वो आपकी यात्रा है उतने लंबे समय की।
इतने लोगों की वो जो यात्रा किए हैं अपने प्रोग्रेस का, उसमें कई लोगों का योगदान है। प्रेमांशु सिंह, आलोक सिंह, उसके बाद आपका मंजुल ठाकुर फिल्में लेकर के बनाए हैं उनको, उनको लेकर के फिल्में आपको मैं बनाया हूँ, पराग पाटिल बनाए हैं, सबने कुछ ना कुछ दिया है।
ठीक है। मिश्रा जी, क्या आपकी कोई फ़िल्म आ रही है? आप कोई फ़िल्म कर रहे हैं खेसारी लाल यादव के साथ?
अभी मेरी एक बहुत ही बेहतरीन फिल्म उनके साथ बन के तैयार है, डोली सजा के रखना। बहुत कमाल की फिल्म और मोस्ट हिलेरियस है, इमोशनल फिल्म है। जैसे मेरा कलर जो मैं जिस फैमिली ड्रामा जैसे बनाता हूँ, उसी भी उसी की एक कड़ी है। जो मेरा यकीन है इस बात में कि बहुत ज्ञान देने के लोगों को, अब ज्ञान से सब भरे पड़े हैं, लोगों को इंटरटेनमेंट दिया जाए। लोग जब आपका सिनेमा देखें तो देखते देखते हंसें, उनको आनंद आए, उनको मज़ा आए और उसी में कुछ बातें ऐसी हो जाए जिससे उनके दिल को बातें छू ले और ज़िंदगी और ज़िंदगी, परिवार और समाज, इन सबसे रिलेटेड कोई एक पहलू जिसको जानने के बाद आदमी के अंदर एक एक जज्बात का एहसास हो कि यार ये ऐसा होना चाहिए, ये अगर होता है तो बहुत अच्छा है।
आपकी खासियत यह है, मेहंदी लगा रखी रखना को मैं कोट करना चाहता हूँ एक फिल्म, जबकि उसमें एक सीन में जब आते हैं अवधेश मिश्रा साहब, खेसारी लाल यादव साहब तो हंसाते हैं, अगले सीन में आके रुला देते हैं। अवधेश मिश्रा साहब की जब शव यात्रा निकलती है तो कभी हंसाते हैं कभी रुलाते हैं, यही मेकर है।
बस यही है कि लोगों को एक मिला जुला इंटरटेनमेंट, मैं यकीन रखता हूँ इंटरटेनमेंट में, और मैं जिन लोगों का अनुसरण करता हूँ, मेरे एक गुरुतुल्य में जिनको मानता हूँ वो प्रियदर्शन जी हैं, उनकी फ़िल्मों से, या फिर हरकेश दा हैं, उनकी फ़िल्मों से अपने आप को उन्हीं से सीखता हूँ कि इन लोगों ने फ़िल्मों में किस तरीके का किरदार रखा, कैसी कहानियाँ रखी, हल्की फुल्की जो लोगों को गुदगुदाते हुए कोई संदेश दे जाए बस।